नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक होंगे जहाँ तक मुझे उम्मीद है। तो आज मैं चलिए फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ future perfect tense की। तो जैसा कि हम लोग पहले से ही देखते आ रहे हैं, सबसे पहले हम लोग डिफिनीशन को देखते हैं। तो डिफिनीशन में आप देख सकते हैं, डिफिनीशन मैंने लिखा है a sentence that shows an action, एक वाक्य जो दिखलाता है एक काम को, which will start in future time, जो आने वाले समय में शुरू होगा, and will have completed also in future time, और फ्यूचर टाइम में ही समाप्त कर चुका होगा, is called future perfect tense. मतलब वह काम जो फ्यूचर में स्टार्ट होगा, आने वाले समय में स्टार्ट होगा और आने समय वाले समय में ही खत्म भी हो जाएगा, उसे future perfect tense हम लोग कहते हैं। तो ये हो गया डिफिनीशन। डिफिनीशन के बाद हम लोग आते हैं के सामने एक एग्जाम्पल मैंने दिया है। एग्जाम्पल है, हम लोग आठ बजे तक तुम्हारे जन्मदिन पार्टी में पहुँच चुकेंगे। तो ये आठ बजे तक पहुँच चुकेंगे मतलब ये काम इतना समय तक खत्म हो चुका रहेगा। तो जैसा कि डिफिनीशन की तराजू पे इसको यदि तौलते हैं इस एग्जाम्पल को तो बिल्कुल बिल्कुल खड़ा उतरता है। तो इसलिए जो है सो यह एग्जाम्पल बिल्कुल सटीक एग्जाम्पल है। अब आते हैं आइडेंटिफिकेशन की ओर। तो आप देख सकते हैं मैंने लिखा है a Hindi sentence that main verb ends in, एक हिंदी वाक्य जिसके मुख्य क्रिया के अंत में रहेगा, चुका होगा, चुका होगी, चुके होंगे, लिया होगा, दिया होगा, ली होगी, दी होगी, की होगी, चुकेगा, चुकेगी, चुकेंगे, ETC is considered of a future perfect tense. तो आइडेंटिफिकेशन आपने देख लिया कि जिस हिंदी वाक्य क्रिया के अंत में ये सब लगा रहेगा तो वह वाक्य जो है सो future perfect tense का कहलाएगा। अब आते हैं हम लोग structure पर। तो इसमें structure जो है सो दो ढंग का structure होता है। तो पहले हम लोग देखते हैं structure वन, फिर हम लोग structure टू देखेंगे। तो structure वन में जैसा कि आपने देखा अन्य टेंस में भी कि हमने छह फॉर्म में चेंज किया था, तो इसे भी छह फॉर्म मैंने चेंज किया है। पहला है पॉजिटिव सेंटेंस। पॉजिटिव सेंटेंस में क्या होता है, सबसे पहले सब्जेक्ट है, शैल ऑब्लिक will है, प्लस हैव है, प्लस we three है, प्लस ऑब्जेक्ट है, plus R W plus full stop. मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, वह नदी में मछली पकड़ लिया होगा, या होगा लगा हुआ है, तो क्या हो जाएगा structure के अनुसार आप सेट कीजिए, बिल्कुल सेट हो जाएगा। He will have V three caught fishes in the river, वह नदी में मछली पकड़ लिया होगा। फिर निगेटिव सेंटेंस है, subject plus shall oblique will plus not plus have plus V three plus object plus R W plus full stop.
तो मैंने एग्जाम्पल यहाँ दिया है कि मेरी माँ खाना नहीं बना ली होगी, चूँकि निगेटिव सेंटेंस है तो नहीं लगा हुआ है, तो my mother will not have cooked food. यहाँ पर इसको कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म में भी लिख सकते थे, वॉन्ट भी लिख सकते थे, my mother won't have cooked food. फिर है पॉजिटिव इंट्रोगेटिव, तो इसमें क्या है, सब shall oblique will plus subject plus have plus V three plus object plus R W plus mark of interrogation. अब यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल में लिखा है क्या अनाज सर चुकेगा, मार्क ऑफ इंट्रोगेशन, तो हो जाएगा will grain, G R A N grain, will grain have rotted, क्या अनाज सर चुकेगा। तो यह हो गया पॉजिटिव इंट्रोगेटिव, क्या लगा हुआ है शुरू में, तो ये विल पहले आ गया। अब आते हैं निगेटिव इंट्रोगेटिव में, तो निगेटिव इंट्रोगेटिव में आप देख सकते हैं कि शैल और विल के साथ नोट लगा रहेगा, shall oblique will plus not plus subject plus not plus have plus V three plus object plus R W plus mark of interrogation. जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि सब्जेक्ट के पहले भी नोट लगा, लगा सकते हैं, सब्जेक्ट के बाद भी लगा सकते हैं। सब्जेक्ट के पहले लगाएँगे तो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म में और बाद में लगाएँगे तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया है, क्या परीक्षा समाप्त नहीं हो चुकेगी, मार्क ऑफ इंट्रोगेशन, तो क्या हो जाएगा will the examination not have ended, या यहाँ पर हो सकता था won't the examination not have ended. फिर है पॉजिटिव डब्ल्यू एच फैमिली, तो डब्ल्यू एच वर्ड पहले आ गया, W H word plus shall W will plus subject plus have plus V three plus object plus R W plus mark interrogation. तो यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने लिखा, लिया है सब्जेक्ट मतलब सेंटेंस के बीच में कहीं भी क्या क्यों कब कहाँ कैसे लगा रहेगा, तो चूँकि पॉजिटिव डब्ल्यू एच फैमिली है तो लालू यादव कैसे अंग्रेजी में भाषण दे चुकेंगे, तो कैसे लगा हुआ है, तो कैसे अंग्रेजी हाउ यहाँ लग गया, how will Lalu Yadav have delivered a speech in English, तो ये पॉजिटिव डब्ल्यू एच फैमिली का हो गया। अब निगेटिव डब्ल्यू एच फैमिली, तो निगेटिव है तो नोट लगा रहेगा, और डब्ल्यू एच फैमिली है तो क्या क्यों कब कहाँ कैसे लगा रहेगा सेंटेंस के बीच में, तो W H word plus shall W will plus not plus subject plus not plus have plus V three plus object plus R W plus mark of interrogation. Example दिया है मैंने, तुम्हारा नौकर रूम में झाड़ू क्यों नहीं दिया होगा, तो क्यों और नहीं दोनों लगा हुआ है, तो वाई विल योर सर्वेंट या वाई वॉन्ट योर सर्वेंट दोनों तरह से हो सकता था। यदि वॉन्ट यहाँ लगा दिए तो यहाँ नोट नहीं लगाएँगे, यदि यहाँ पर नोट नहीं लगाए तो यहाँ लगा देंगे। तो why will your servant not have swept in the room, तुम्हारा नौकर रूम में झाड़ू क्यों नहीं लगाया, लगा दिया होगा। तो इस तरह से जो है सो ये छह फॉर्म में हम लोगों ने चेंज किया। अब इसका बी स्ट्रक्चर भी होता है, तो बी स्ट्रक्चर क्या होता है उसको हम लोग देख लेते हैं। स्ट्रक्चर बी है, इसमें मैंने लिखा है when two actions occurred in a sentence, जब एक वाक्य में दो घटनाएँ घटती है, दो क्रिया होती है तो किस तरह का होता है। तो जो काम पहले हुआ है उसको हम लोग बनाएँगे फ्यूचर परफेक्ट टेंस में, गौर से देखिएगा इस चीज को। और उसके बाद जो है सो जो सिचुएशन रहेगा सेंटेंस का, के बाद रहेगा या के पहले रहेगा या तक रहेगा तक रहेगा तो बाई लगा देंगे। यहाँ पर तक के लिए टिल का प्रयोग नहीं करेंगे, उसके जगह पर बाई का प्रयोग करेंगे। और पहले के लिए बिफोर और के बाद के लिए आफ्टर, और उसके बाद फिर इसमें प्रेजेंट indefinite टेंस का प्रयोग होता है। इस तरह का वाक्य हम लोगों ने पास्ट परफेक्ट टेंस में ही पढ़ा था। डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था और इसमें होगा चुका होगा। उसमें होता होता था चुका था, इसमें होगा चुका होगा। ठीक है? तो देखिए एग्जाम्पल से स्पष्ट हो जाएगा। यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने लिखा है और देखिए यहाँ पर फ्यूचर परफेक्ट टेंस रहेगा तो क्या हो जाएगा? Subject plus shall oblique will plus have plus V three plus object और प्रेजेंट प्लस वी वन या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल से स्पष्ट हो जाएगा, लिखा हुआ है डॉक्टर के आने से पहले मैं चंगा हो चुकूंगा। तो क्या हो जाएगा? डॉक्टर के आने से पहले मैं चंगा, तो पहला पहले काम क्या होगा कि मैं चंगा हो चुकूंगा तब डॉक्टर आएगा। तो क्या हो जाएगा? I shall have recovered before the doctor comes. देख रहे हैं, इसको हम लोगों ने फ्यूचर परफेक्ट में बनाया है और बिफोर यहां लगा दिया है, पहले लगा हुआ है तो। और डॉक्टर के आने की बात हो रही तो द डॉक्टर कम्स, यानी कि प्रेजेंट इंडिफिनिट का प्रयोग हम लोगों ने किया है। फिर यहाँ है मेरे घर पहुंचने तक मेरी मां गांव जा चुकेगी। तो यहां पर भी पहले क्या होगा? मेरे घर पहुंचने तक, यानी कि पहले मेरी मां गांव जा चुकेगी तब मैं घर पहुंचूंगा। तो क्या होगा? My mother will have gone to village. फिर यहां तक के लिए बाई का प्रयोग किया गया है, तो बाई आई रीच होम, मेरे घर पहुंचने तक। तो my mother will have gone to village by I reach home. तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि दो तरह का स्ट्रक्चर होता है, एक इस तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसमें टू एक्शंस होते हैं और एक वन एक्शन वाला होगा होता है। तो दोनों तरह के सेंटेंसेस को हम लोगों ने देखा। मुझे उम्मीद है कि आपको फ्यूचर परफेक्ट टेंस अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अब एक और लास्ट बचा हुआ है, उसको भी मैं कंप्लीट करने के बाद हम लोग वॉइस में आएंगे, पैसिव वॉइस में। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज की बात को समाप्त करता हूं। धन्यवाद।